दिल्ली में श्रद्धा मर्डर जैसी एक और वारदात, लड़की का कत्ल कर कातिल ने अगले ही दिन दूसरी लड़की से रचाई शादी। कत्ल के बाद आफताब की तरह फ्रिज में छुपाई लाश। मुखबिर की निशानदेही पर मिला सुराग। लाश की पहचान के बाद पकड़ा गया बॉयफ्रेंड। दिल्ली के लोग अभी श्रद्धा मर्डर केस को भूले भी नहीं कि दिल्ली में मिलती जुलती वारदात सामने आई है। एक बॉयफ्रेंड ने अपनी गर्लफ्रेंड की जान ले ली. इतना ही नहीं, कत्ल करने के अगले ही दिन अपने घर वालों की मर्जी से एक दूसरी लड़की से शादी भी रचा ली। रोंगटे खड़ी करने वाली इस मर्डर मिस्ट्री का खुलासा तब हुआ जब एक मुखबिर ने दिल्ली पुलिस को द्वारका इलाके के एक ढाबे में फ्रिज में लाश रखी होने की जानकारी दी थी। पुलिस ने पहले लाश बरामद की, फिर पहचान के बाद आरोपी बॉयफ्रेंड को गिरफ्तार किया। बाईस साल की nikki yadav छब्बीस साल के sahil gehlot के साथ लिव-इन में रहती थी। आरोपी sahil gehlot पहले दिल्ली के उत्तम नगर में रहता था, जहां वो एस एस सी की तैयारी कर रहा था। उसी दौरान उसकी मुलाकात एक दूसरे कोचिंग सेंटर में पढ़ रही nikki yadav से हुई, जो मेडिकल की तैयारी कर रही थी। निक्की हरियाणा के झज्जर की रहने वाली थी। वो बस से उत्तम नगर आती थी। जिस बस में निक्की आती थी उसी बस से आरोपी sahil gehlot भी आता था। फिर दोनों की दोस्ती हुई और बाद में प्यार हुआ। इसके बाद दोनों ने ग्रेटर नोएडा के कॉलेज में एडमिशन लिया और किराए का कमरा लेकर लिव-इन पार्टनर के तौर पर साथ रहने लगे। वक्त बीता, दोनों के रिश्ते को पांच साल भी बीत गए। साहिल के घर वालों ने दूसरी लड़की से साहिल का रिश्ता तय कर दिया। साहिल भी अपनी लिव-इन पार्टनर और गर्लफ्रेंड निक्की को छोड़ना चाहता था, लेकिन निक्की शादी की बात पर अड़ी थी। साहिल ने निक्की के कत्ल का खौफनाक फैसला कर लिया। उसने नौ और दस फरवरी की दरमियानी रात को निक्की को मिलने बुलाया और I S B T Kashmiri gate के पास ही अपनी कार में डेटा केबल से निक्की का गला घोंटकर उसकी हत्या कर दी। इसके बाद सबूत मिटाने के लिए वो लाश लेकर पूरी दिल्ली में घूमता रहा। करीब चालीस किलोमीटर तक यूं ही कार दौड़ाता रहा और आखिरकार उसने द्वारका के एक ढाबे में काफी वक्त से बंद पड़े एक फ्रीजर में लाश छिपा दी। हद तो ये हो गई कि अगले ही दिन दस फरवरी को उसने घर वालों की रजामंदी से एक दूसरी लड़की से शादी भी कर ली, मगर आखिरकार वो पकड़ा गया।